Hello friends, welcome to the chef. तो फ्रेंड्स चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके लिए मूंगे की सब्ज़ी। जी हाँ फ्रेंड्स, मूंगे की सब्ज़ी जो कि बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है और ख़ास तौर से हमारी पूरी बॉडी के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, तो इसे हमें ज़रूर खाना चाहिए। तो देख लेते हैं हम एक बार इसको हमने आपके लिए किस तरह ईजी बनाया है। तो यहाँ पे हमारी सब्जियों में है मूंगे की फली, जिसे हम ड्रम स्टिक भी बोलते हैं, और यहाँ हमने टमाटर लिए हैं, यहाँ पे हमने पाँच छः टमाटर लिए हैं और चार आलू लिए हैं। तो यहाँ पे हमने टमाटरों का तो कर ली है पेस्ट तैयार, जिसकी हमने पीस लिया है ग्राइंडर में, और तीन चार हमने प्याज ले ली थी जिनका भी हमने पेस्ट बना लिया है। और यहाँ पे हमने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है टू टीस्पून। और ये जो हमारी सब्जियाँ थी इन्हें हमने काट लिया है, आलूओं को भी काट लिया है और फलियों को भी हमने छील के इस तरह से तीन तीन इंच के टुकड़ों में काट लिया है। तो ये आलू और फलियाँ भी हमारी रेडी हो चुकी हैं। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं इन्हें। तो एक कुकर में हम दो बड़े चम्मच तेल ले लेंगे, उसमें वन टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे और जो हमारे पिसे हुए मसाले हैं जैसे कि प्याज हम उसमें ऐड कर देंगे। तो प्याज डाल के हम मिला मिक्स कर लेंगे और साथ में हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल लेंगे और क्वार्टर टीस्पून हम हल्दी पाउडर ले लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम सब चीज़ों को और चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। और वन टीस्पून हम रेड मिर्च पाउडर ले लेंगे और one and the half teaspoon हम ले लेंगे कोरिएंडर पाउडर और स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे इसमें, यानी वन टीस्पून। और सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इन्हें भूनेंगे और साथ साथ हम इसके डाल देंगे जो हमने टमाटर लिए थे उसकी हमने प्यूरी तैयार कर ली थी, तो बस हम वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इन सारे मसालों को अच्छे से मसाला भुनने तक हम भून लेंगे। तो यहाँ पे लगभग हमारा मसाला भुन चुका है। पाँच से दस मिनट की भुनाई के बाद मसाला कुछ इस कंडीशन का हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू, जो कि हमने मोटे मोटे काट लिए हैं। इसे हम अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे। तो आलू हम अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे जो हमने फलियां छील के और काट के रखी हैं। इन फलियों को भी मैं अच्छे से मसाले में मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, ये जो फलियां हैं ये हमारी पूरी बॉडी के लिए बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं और ख़ास तौर से जोड़ों का दर्द, जो हड्डियों में चट-चट की आवाज़ आती है उठने बैठने में, उनको दूर करती है और जो हमारी लुब्रिकेशन हड्डियों में ख़त्म हो जाता है उसको भी ये बनाती है। तो फ्रेंड्स, ये कुल मिला के बहुत ज़्यादा ही फ़ायदेमंद होती है। तो बस हमारी फलियाँ आलू मिलने के बाद हम इसमें पानी ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पे हमने जितनी हमें ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से हम पानी डाल देंगे। तो हमने इसमें अच्छे से पानी डाल दिया है और इसमें बॉइलिंग आने के बाद हम इसे ढक देंगे और सिम गैस करके इसे गलाएंगे। ये सिम गैस पे कम से कम सात से आठ मिनट तक हमें इसे पकने दिया है। उसके बाद हम इसे चेक कर लेंगे गली या नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तो आपको फलियाँ गली गली से ही दिख रही होंगी और फलियाँ अच्छी गल चुकी हैं, आलू भी गल चुके हैं। तो हमें इतना ही गलाना है, ज़्यादा नहीं गलाना, नहीं तो ये टूटने लगती हैं। चम्मच चलाने से ज़्यादा गल जाएँ तो वो टूटी हुई फिर अच्छी नहीं लगती खाने में। तो बस हमारे लास्ट में हम इसे हरा धनिया डाल देंगे। तो हमारी फलियाँ हो चुकी हैं रेडी। तो हम इसकी कर लेते हैं डिश आउट। फ्रेंड्स, आप इन फलियों को अपने किचन में बना के एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और बहुत ही ईजी तरीके से बनने वाली हैं फलियाँ, बहुत ही टेस्टी लगती हैं। मूंगे की फलियों का तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा आपने सुना ही होगा। तो फ्रेंड्स, आप अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसके फ़ायदों के साथ इंजॉय कीजिए और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपको ज़रा भी पसंद आती है तो कमेंट्स में मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। बाय।